Hello and welcome everybody. Continue करेंगे अपन एंशिएंट इंडिया की क्लासेस से जो अपन आरओ और एआरओ के लिए कर रहे हैं। ये वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे Imperial Cholas के बारे में। अब ध्यान रखिएगा, ये जो चोला पीरियड है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पीरियड है, क्योंकि जैसे अपन नॉर्थ इंडिया की डायनेस्टीज में अपन ने गुप्ता के बारे में बात किया है या मौर्यन के या हर्षा डायनेस्टी के बारे में बात किया है, उसमें में से एक जो डायनेस्टी थी मौर्य और गुप्ता पर्टिकुलरली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उनका टेन्योर ज़्यादा रहा है, उनका जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस रहा है यानी कि किंगडम रहा है, एम्पायर रहा है, वो बहुत ज़्यादा बड़ा रहा है। ऐसे ही यदि आप सदर्न इक्विवेलेंट में देखोगे तो वो है चोलास। अब ध्यान रखिएगा, एक बात मैं आपको बहुत क्लियर करना चाह रहा हूँ कि संगम लिटरेचर जो कि अपन ने पढ़ा था, संगम पीरियड कहलाता है 300 बीसी से लेकर 300 एडी का पीरियड कहलाता है। यहां पर सदर्न पीरियड में ऑलरेडी ये डायनेस्टीज एग्जिस्ट करती थी, यानी कि शेरा, पांड्या और शोला, ये जो हैं तीनों की तीनों डायनेस्टी ऑलरेडी इस पीरियड में एग्जिस्ट करती थी। याद कीजिए अपन ने किया था संगम लिटरेचर में कि उसी समय पांड्या के अंदर तीन मेजर संज्ञा, संगम लिटरेचर्स के कॉन्फ्रेंसेस ऑर्गेनाइज किए गए थे, जो पहले और तीसरे कॉन्फ्रेंस मदुरई में ऑर्गेनाइज किए गए थे and the second conference was organise in Kapatapuram. ये अपन ने किया था। तो ये जो डायनेस्टीज हैं, मीनिंग टू से दैट ये पहले भी एग्जिस्ट करती थी, पहले यानी कि बीसी से लेकर एडी के पीरियड में, 300 बीसी से लेकर 300 एडी। इनके जो इन्फ्लुएंस थे, यदि आप शेरा देखोगे तो ये केरल में एग्जिस्ट करती थी, पांड्या यदि आप देखोगे तो सदर्न तमिलनाडु में एग्जिस्ट करती थी, वहीं पर यदि आप शोलास की बात करोगे तो वो एग्जिस्ट करती थी नॉर्दर्न तमिलनाडु से लेकर प्रेजेंट डे आंध्र प्रदेश के कुछ रीजन्स तक एग्जिस्ट करती थी। यानी कि ये डायनेस्टी पहले एग्जिस्ट करती थी। उसके बाद क्या हुआ, ये जो तीनों डायनेस्टी है आप देखोगे इन्हें कालाब्राहा रूल ने ओवरटेक कर दिया था, जिसके कोई भी रिकॉर्ड्स अच्छे से नहीं है। कालाब्राहा यानी कि जैसे कि अपन डार्क एजेस पढ़ते हैं यूरोप की, जहां पर सारे के सारे रिकॉर्ड्स को जला दिया जाता है, वैसे ही जो सदर्न इंडिया की डार्क एज है उसे ये कहते हैं। अब यदि अपन बात करें तो फिर से क्या हुआ, इस समय के बाद 250-300 साल तक क्या हुआ, फिर अपन को इस एज के बारे में पता नहीं है। और उसके बाद की जो हिस्ट्री है हम लोगों ने पढ़ा है, जहां पर अपन ने पल्लवास, चालुक्यास के बारे में डील किया है। अब ये जो चोलास हैं इनका जो राइज होता है अराउंड 850 एडी के आसपास राइज होता है, और 1100 से 1200 यानी कि अगले 300 से 400 साल तक इनका इन्फ्लुएंस एक बड़े ही रीजन में, साउथ इंडिया के रीजन्स में रहता है। और ना सिर्फ साउथ इंडिया बल्कि आप इनका इन्फ्लुएंस देखोगे, इनफैक्ट एक पॉइंट ऑफ टाइम में जो सबसे इंपॉर्टेंट इनके रूलर हैं राजेंद्र वन, उनके में ईस्ट इंडिया के बंगाल रीजन तक इनका इन्फ्लुएंस आता है एंड वेरी इंपॉर्टेंट। इसी वजह से अपन देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स एसोसिएटेड हुए।
अब that is a basic idea. इनका जो इनिशियल कैपिटल था तंजोर था, बाद में इनका कैपिटल तमिलनाडु में गंगईकोंडा चोलापुरम में ट्रांसफर कर दिया जाता है, देखेंगे अपन। तो if we see that जो मेजर इनकी कोर बेल्ट है वो क्या है, सदर्न इंडिया है। यानी कि सदर्न इंडिया में केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ये जो है मेजर इनकी कोर बेल्ट है। उड़ीसा यानी कि कलिंगा रीजन जो पहले बोला जाता था, और बाद में वेस्ट बंगाल भी कुछ एरिया में इनके अंदर आता है। ध्यान रखिएगा श्रीलंका भी बहुत इंपॉर्टेंट टेरिटरी बन जाती है, जो शॉर्ट पीरियड में अपन देखेंगे पूरा का पूरा शॉर्ट पीरियड में एक छोटे सा पीरियड था राजेंद्र वन का, इस पीरियड में पूरा का पूरा जो श्रीलंका था वो Chola Empire का पार्ट था। वहीं पर यदि अपन मालदीव्स देखें तो मालदीव्स भी एक पॉइंट ऑफ टाइम में Chola Empire का पोर्शन था। इसके अलावा इनका नेवल जो बेस था बहुत ज्यादा स्ट्रांग था, इसी वजह से आप देखोगे साउथ ईस्ट एशिया के बहुत सारे कंट्रीज में चोला का इन्फ्लुएंस आपको मिलता है। यानी कि दो चीज साफ होती है, नेवी पॉइंट ऑफ व्यू से चोला का जो पूरा का पूरा नेवी था बहुत स्ट्रांग था, और दूसरी बात यह होती है कि आप इन एरिया में आप देखोगे ट्रेड टाइज भी एग्जिस्ट करती रही हैं। That is a basic. अब अपन स्टार्ट करते हैं बेसिक्स एमसीक्यू के मदद से। The Chola dynasty was founded by which of the following rulers? ध्यान रखिएगा हमारा जो ट्रेंड है हम कैसे पढ़ रहे हैं, फाउंडर पढ़ रहे हैं, कुछ मेजर इंपॉर्टेंट लीडर्स पढ़ते हैं। तो ऐसा ही जो इनके जो सबसे इंपॉर्टेंट अपन देखेंगे जो लीडर्स हैं वो हैं राजा राजा वन, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, और इसके बाद इन्हीं के जो बेटे हैं उनका नाम है राजेंद्र वन। ये दोनों सबसे इंपॉर्टेंट लीडर हैं चोला में। इसके अलावा बहुत सारे एग्जिस्ट करते हैं but exam point of view से उनका कॉस्ट बेनिफिट बहुत कम आता है। और जो फाउंडर है उनका नाम है विजयाला चोला। इन्होंने एक्चुअली फाउंड किया था। कब फाउंड किया था? 850 एडी में इन्होंने Chola Empire की शुरुआत की थी। जैसे कि अपन ने देखा है कभी भी कोई एग्जिस्ट करता है, फॉर एग्जाम्पल जब अपन ने हर्षा देखा था तो हर्षा के पहले क्या था? गुप्ता पीरियड। गुप्ता के पहले क्या था? और जो पीरियड, हमेशा के हमेशा ये जो भी पावर एक्वायर होते हैं ये पहले कोई फ्यूडेटरी पोजीशन में रहते हैं, यानी कि राजा ने इनको छोटी सी जमीन दी रहती है और बाद में वो इसे इंडिपेंडेंस घोषित कर लेते हैं और अपनी टेरिटरी डिक्लेयर कर लेते हैं। वैसे ही आप देखोगे ऐसा ही विजयाला के समय भी था। He was a feudatory of Pallavas. Pallava के अंदर इन्हें एक छोटा सा टेरिटरी मिला हुआ था। जब पल्लव किंगडम कमजोर पड़ने लग गया तो इन्होंने क्या किया, पूरा का पूरा पल्लव किंगडम से स्वतंत्रता घोषित कर दी और फाइनली क्या हुआ, इसी वजह से इन्होंने अपना एम्पायर बना लिया।
नेक्स्ट अपन बात करते हैं जो अपन ऑलरेडी बात कर चुके हैं, पल्लव और चोला किंगडम में जब लड़ाई हुई थी तो चोला के जो एम्परर हैं, we had seen that Aditya one थे, उन्होंने क्या किया था, पल्लव को हरा दिया था और पल्लव के जो रूलर थे अपरिजित, उन्हें हार का सामना करना पड़ा और इसी वजह से पूरा का पूरा पल्लव किंगडम खत्म हो जाता है। और इसी वजह से आप देखोगे जो टेरिटरी है पल्लव किंगडम की भी जो टेरिटरी है वो फाइनली किस में मर्ज हो जाती है, चोला किंगडम में। और इसी वजह से आप देखोगे साउथ इंडिया में क्या हुआ, एक तरीके से पूरे के पूरे साउथ इंडिया के ये मास्टर्स बन गए और इसी वजह से इनका जो एक्स एम्पेरर है साउथ इंडिया में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और इसके अलावा यदि आप देखोगे तो जो सबसे इंपॉर्टेंट बात इनकी अपन बात करेंगे, दो से तीन चीज इनकी इंपॉर्टेंट रहेगी। एक रहेगी इनका आर्किटेक्चर, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, और इसके अलावा जितने भी अदर आर्ट फॉर्म्स हैं ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट हैं। इनका एडमिनिस्ट्रेटिव टेक्निक में कुछ इन्होंने बहुत सारी इनोवेशंस की थी, वो भी अपन को देखना रहेगा। Now who among the following Chola emperor build the great Brihadeshwara temple at Chola capital Thanjavur in the year 1010? अब देखिए यहां से अपन बात करेंगे दो सबसे इंपॉर्टेंट लीडर जो हैं, राजा राजा वन और राजेंद्र वन। तो ये जो बृहदेश्वरा टेम्पल था ये बिल्ड किया था राजा राजा वन ने, और इसी वजह से इन्हीं के नाम पर इन्हें इसे राजा राजेश्वर मंदिर भी कहा जाता था, इन्हीं के नाम पर। तो ये किसे किसने बिल्ड किया था, राजा राजा वन ने। So this would be the answer. इसी के कारण बृहदेश्वर मंदिर को क्या कहा जाता था, राजा राजेश्वर मंदिर, इन्हीं के नाम पर कहा जाता था। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, ईयर भी ध्यान रखिएगा कौन से ईयर में बिल्ड हुआ था, टेन टेन एडी, दस दस, इजी है याद रखना, कोई मुश्किल नहीं है। अब देखिए ये जो राजा राजा थे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रूलर थे। इनफैक्ट जो चोला पीरियड का एक्सपेंशन स्टार्ट हुआ था वो इन्हीं के टेन्योर से स्टार्ट हुआ था। इन्होंने सबसे इंपॉर्टेंटली क्या किया, पूरे के पूरे साउथ इंडिया में Chola Empire का जो रूल को सेटल किया, यानी कि चोला मास्टर्स बने साउथ इंडिया के इन्हीं के टेन्योर में। साथ ही साथ इन्होंने क्या किया, नॉर्थ श्रीलंका को अपने अंदर ले आया, यानी कि northern territory of Sri Lanka during the period of Raja Raja one कब आ चुका था, इंडिया के Chola Empire के अंदर आ चुका था। यहीं पर मालदीव्स भी इन्हीं के टेन्योर में क्या हुआ था, Chola Empire का हिस्सा बन गया। मालदीव्स की बहुत न्यूज है तो हो सकता है मालदीव्स को ध्यान रखिएगा, यू नेवर नो, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं which Chola king conquered the whole of Ceylon और श्रीलंका। अब ध्यान रखिएगा, जब मैंने आपको बोला राजा राजा, तो ये जो राजा राजा वन थे सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ श्रीलंका को कॉन्कर किए। इनके बेटे ने क्या किया, पूरे के पूरे श्रीलंका को कॉन्कर कर लिया। इनके बेटे का नाम था राजेंद्र वन। ये जो दोनों बाप बेटे थे ये सबसे माइटी रूलर्स थे चोला एम्परर के।
तो दिस इज, पढ़ते हैं अपन 985, ध्यान रखिएगा क्योंकि ये दो एम्पायर, एम्पेरर्स हैं, इनके बारे में आपको ध्यान रखना है। बहुत सारे एग्जाम में when I was researching papers ये डेट पूछी गई है कि राजा राजा वन कब थ्रोन पर बैठते हैं, कब वो सीट संभालते हैं Chola Empire की। तो 985 को ध्यान रखिएगा और 1014 तक ये एम्पायर के, अ, किंग रहते हैं जब उनके बेटे राजेंद्र वन ओवरटेक कर लेते हैं उन्हें। अब और इसी टेन्योर में अपन ने देखा 1010 में इन्होंने क्या बनाया, बृहदेश्वर मंदिर या राजा राजेश्वर मंदिर। अब इनके समय में क्या हुआ, ये जो मंदिर मंदिर बनाया गया, इसके अलावा इनका जो सपोर्ट है, इन्होंने एक बुद्धिस्ट मोनास्ट्री एट नागापट्टनम भी बनाया था, ये भी ध्यान रखिएगा। Meaning to say is that भले ही यदि अपन देखेंगे दोनों बाप बेटे जो थे शिव के भक्त थे, यानी शैविज्म फॉलो करते थे, बट क्या ये दूसरे रिलीजन के लिए अवर्स थे? नहीं, they were tolerant to other religions also. For example Buddhism, particularly Buddhism के लिए ज्यादा टॉलरेंट थे क्योंकि आप देखोगे मोनास्ट्री बनाई गई है, बट इसके अलावा जैन धर्म के लिए भी टॉलरेंट थे। नेक्स्ट अपन इनके बेटे की बात करते हैं जो देखो 1012 से लेकर एक इनडायरेक्ट फॉर्म में ये आ चुके थे, फिर 1044 तक कंटिन्यू करते हैं। अब इस पीरियड में यदि आप देखोगे इन्होंने क्या किया, एक तो अपन ने ऑलरेडी देख लिया कि ये पूरे के पूरे श्रीलंका को कॉन्कर कर लेते हैं, साथ ही साथ बहुत सारे एक्सपेडिशंस इन्होंने साउथ ईस्ट एशिया में भी भेजा। तो जो अपन ने कन्फ्लुएंस एरिया देखा था वो किसके समय में आया, वो राजेंद्र वन के कारण क्या हुआ, जो नेवी थी चोला एम्परर से बाहर बाहर तक गई। अब इसके अलावा यदि अपन देखेंगे इन्होंने एक मेजर एक्सपेडिशन लॉन्च किया अप टू गैंजेस, यानी गंगा के तट तक इन्होंने क्या किया, अटैक किया। उस समय याद कीजिए हम लोग जब आर्किटेक्चर पढ़ रहे थे तो वी हैड स्टडीड 750 से 1150 तक का टेन्योर में कौन एग्जिस्ट करता था बंगाल में, तो एक डायनेस्टी एग्जिस्ट करती थी पाला डायनेस्टी। पाला डायनेस्टी कौन से थे, we had studied the art and architecture, जिन्होंने बंगला रूफ को इंट्रोड्यूस किया था, बुद्धिज्म को ये फॉलो करते थे। और इनके बाद भी अपन ने देखा है कौन सी डायनेस्टी आती है, सेना डायनेस्टी, जो कि एक हिंदू डायनेस्टी है। तो जब पालास रूल कर रहे थे तब उन्होंने क्या किया था, महीपाला वन को ईस्ट बंगाल में, यानी कि बंगाल आज की डेट में जो वेस्ट बंगाल है वहां तक जाके उन्होंने इसे हराया था। और इसी वजह से इस जीत को कमेमोरेट करने के लिए, इस जीत का जश्न मनाने के लिए उन्होंने क्या किया, एक नया मंदिर बनाया। उस मंदिर का नाम है गंगई कोंडा शोलापुरम। एक सिटी बनाई गंगई कोंडा, उसमें यह मंदिर बनाया गया। ये क्यों बनाया गया, क्योंकि जब राजेंद्र वन गैंजेस यानी गंगा को क्रॉस किए थे तब उन्होंने क्या किया, इसको इस जीत की उपलक्ष्य पर यह मंदिर बनाया। इसके बाद उन्होंने क्या किया, इसी जहां पर मंदिर बनाया इसी सिटी में उन्होंने अपना कैपिटल तंजौर से शिफ्ट कर दिया। नेक्स्ट अपन बात करते हैं who was the last ruler of Chola dynasty. तो लास्ट रूलर थे जो उनका नाम था राजेंद्र थ्री, ये उनका नाम था। ये ध्यान रखिएगा, पूछा जाता है कई बार, इसीलिए ध्यान रख लीजिएगा। सो राजेंद्र थ्री क्या हुआ, ये भी लास्ट। अगेन क्या होता है, देखिए जैसे अपन ने पहले बात की है, जब भी कोई बड़ा नेता क्या होता है, गिरता है, तो क्या होता है, छोटे छोटे लीडर्स तो रहते हैं बट कोई बहुत माइटी लीडर के आसपास बड़ा लीडर एग्जिस्ट नहीं करता है। तो जब उसका डाउनफॉल होता है तो इस वजह से आप देखोगे नॉर्मल तौर पर, आम तौर पर देखा जाता है कि वो एम्पायर कोलैप्स हो जाता है। ऐसा ही कुछ इनके समय भी हुआ, जब फाइनली क्या हुआ, ये राजेंद्र थ्री को हरा दिया गया था और इसको पूरा का पूरा चोला किंगडम को पांड्या एम्पायर के अंदर मर्ज कर दिया गया था। नेक्स्ट अपन बात करते हैं which of the following is not one of the great living Chola temples. अब ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनटीपीसी का क्वेश्चन है। ये जो ग्रेट लिविंग छोला टेम्पल्स हैं, ये जो हैं तमिलनाडु में सारे के सारे तीन टेम्पल हैं जो तमिलनाडु में सिचुएटेड है। इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये यूनेस्को के कल्चरल साइट में लिस्टेड है, इसलिए ये तीन टेम्पल का आपको ध्यान रखना है। तीनों के तीनों टेम्पल कौन सी स्टाइल में बने हुए हैं, याद कीजिए हम अपन ने टेम्पल आर्किटेक्चर की बात करी थी, तीन टेम्पल पढ़े थे जो छोलास के अंदर डेवलप हुए थे, उनको क्या कहते हैं, Dravida style of temple. North India में गुप्ता के अंदर जो डेवलप हुए थे उन्हें नगाड़ा स्टाइल ऑफ टेम्पल कहते हैं। वहीं पर जो टेम्पल चालुक्यास और होयसालेश्वर में स्थित हैं, यानी कि होयसालेश्वर में स्थित है, हैलबिड में स्थित है, वो है वेसार स्टाइल ऑफ टेम्पल, जो दोनों के दोनों नगाड़ा और द्रविडियन स्टाइल ऑफ टेम्पल से मिलकर बने हैं। तो यहां पर नॉट पूछ रहा है, तो देखिए दो टेम्पल तो अभी अपन ने पढ़ ही लिया, गंगई कोंडा चोलापुरम, ये किसने बनाया है, राजेंद्र वन ने बनाया है, ये तो अपन ने देख लिया। इसके अलावा बृहदेश्वर टेम्पल भी अपन ने देख लिया, तंजोर पर स्थित मंदिर, ये किसने बनाया है, राजा राजा वन ने बनाया है, जो कि देख लिया आप, बेसिकली बाप बेटे ने ये मिलके बनाया है। इसके अलावा एक और मंदिर है जो है ऐरावतेश्वर मंदिर, ये जो है ये भी राजा राजा के जो फ्यूचर वाले हैं, यानी कि राजा राजा टू ने बनाया है इस मंदिर को। और ये तीनों जो मंदिर हैं मिलकर ड्रेविडियन जो टेम्पल्स हैं मिलकर यूनेस्को के कल्चरल साइट्स पे लिस्टेड है। That is the basic idea. तो ये तीनों मंदिर के बारे में आपको पता होना चाहिए। बृहदेश्वर मंदिर जिसे कि राजा राजेश्वर मंदिर भी कहते हैं, गंगईकोंडा चोलमपुरम जो अपन ने देखा जब गंगा को पार करके बंगाल में जीत हासिल करी थी, इसी वजह से राजेंद्र जी ने बिल्ड किया था, और ऐरावतेश्वर मंदिर, ये तीनों मंदिर ध्यान रखिएगा।
तो नेक्स्ट अपन बात करते हैं, what was the land gifted to a temple called in the Chola empire. याद कीजिए इस क्वेश्चन को अपन ऑलरेडी कर चुके हैं, जब हम लोगों ने देखा था जब भी ब्राह्मणिज्म का राइज होता है तो हम लोगों ने देखा था कि ब्राह्मण और टेम्पल को लैंड दी जाती है। So we had seen the phenomena जहां पर फ्यूडलिज्म यानी कि लैंड देने का कॉन्सेप्ट मेडिवल पीरियड में स्टार्ट होता है, और उसके बाद यहां पर इसके साथ मिलके जब ब्राह्मणिज्म राइज होता है तो क्या होता है, ब्राह्मणों और मंदिरों के लिए लैंड दी जाती है। इस फिनोमिना को आ, देखा गया था after the decline of ancient period, जब एंशिएंट और मेडिवल का इंटरमीडिएट फेज था। तो जो लैंड गिफ्टेड टू टेम्पल थी उसे क्या कहते थे अपन, देवदान। और वहीं पर जो भूमि ब्राह्मण को दी जाती थी उसे कहा जाता है ब्रह्मदेय। ये ऑलरेडी अपन ने देख चुका है। ये जो है हर पीरियड में दी गई है जहां पर भी ब्राह्मणिज्म का राइज हुआ है। तो चाहे वो आप गुप्ता पीरियड देख लो, चाहे वो पल्लवा पीरियड देख लो, नाम वही रहेगा। तमिलनाडु में ये जो चोलास के अंदर हो सकता है नाम थोड़ा सा चेंज हो जाए। तो इनके केस में देवदान भी कहते हैं और साथ ही साथ त्रिनु मधुकाणी ये भी कहते हैं। नाम थोड़ा सा डिफिकल्ट है बट ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, हर एग्जाम में आपको इस क्वेश्चन का जिक्र मिलेगा, तो ध्यान रखिएगा। ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं है देवदान नहीं कहते हैं, ये सेम एज देवदान ही है बट इसका नाम चोला में अलग रखा गया है। तो तिरुन मधुकाणी, ध्यान रखिएगा इस नाम को। नेक्स्ट अपन बात करते हैं ब्रह्मदेय अपन ने देख लिया जो ब्राह्मणों को लैंड दी जाएगी, और उसके बाद देख लिया अपन ने देवदान यानी कि जो अपन ने नाम देखा डिफिकल्ट सा, ये दोनों जो लैंड रहती है ये अपन ने देखा टैक्स फ्री रहती है, यहां से कोई भी पैसा नहीं लिया जाता है। इसके अलावा शाला भोग भी दी जाती थी Chola Empire के अंदर। शाला मतलब स्कूल, और यदि स्कूल को मेंटेन करने के लिए कोई लैंड दी जाए, देखो होता क्या था, अब जैसे कि दो तरीका होता है, जैसे आज की डेट में एक सेंट्रल गवर्नमेंट है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करे, स्कूल रन करना है, पूरे के पूरे सोसाइटी में स्कूल रन करना है, तो स्कूल रन करने के लिए क्या किए, सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा दे दिए, आपको दे दिए पैसा, अब आप स्कूल को रन करो। या दूसरा तरीका क्या हो सकता है, किंग ने क्या किया कि पैसा कौन कलेक्ट करे, तो मैं क्या करता हूं आपको चार जग भूमि दे देता हूं, ठीक है, चार जग भूमि दे दिया, और इस भूमि से जो भी टैक्स आएगा वो टैक्स से आपको ये स्कूल रन करना है, तो उसी को ही कहा जाता है शाला भोग। इसके अलावा ऐसे ही जैन टेम्पल को या जैन इंस्टीट्यूट जो भी है उनको रन करने के लिए भी एक पर्टिकुलर ग्रांट दिया जाता था, वो है पल्ली चंदम, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा।
तो ये चार बहुत इंपॉर्टेंट है, इन चारों टर्म्स को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट अपन बात करते हैं चोला एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। अब ध्यान रखिएगा, जैसे कि हम लोगों ने ऑलरेडी बात कर चुका है, वी हैड डिस्कस अबाउट पल्लवास, और पल्लवास में मैंने आपको बताया था कुछ बेसिक फॉर्म्स ऑफ इवोल्यूशन हुए थे लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के, यानी कि लोकल लेवल पर लोकल इंस्टीट्यूट्स को क्या दिया जाएगा, कुछ पावर दिया जाएगा और वो अपनी टेरिटरी को खुद रूल कर सकते हैं। ये जो है फाइनली चोलास के टेन्योर पर अपनी पीक हासिल कर लेता है, यानी कि विलेज में असेंबलीज बनाई गई, विलेज में कमिटीज बनाई गई और वो अपना शासन खुद करते थे। एक तरीके से आज के डेट में जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस होते हैं उसमें क्या होते हैं, वार्ड बनाए जाते हैं। देखा है अपन ने अर्बन लोकल बॉडीज में वार्ड बनाए जाते हैं। वार्ड कमेटी के बारे में भी अपन ने पढ़ा था, याद कीजिए तीन लाख से मेंबर से जब ऊपर होते हैं तो वार्ड कमेटी कंस्टिट्यूट की जाती है। तो ये सब किस लिए बनाया जाता है, ताकि एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन हो, एडमिनिस्ट्रेशन सही तरीके से हो सके। इसी वजह से आप देखोगे यहां पर भी एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए क्या बनाया गया, अलग अलग लेवल पर ये सारी असेंबलीज बनाई गई। और ये सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है जो चोला पीरियड में है। स्टार्ट कहां से हुआ था, पल्लवास के पीरियड में। पीक कहां हुआ, चोलास में। इसमें एक एक्सेप्शन है जो कि अपन ने पहले देखा था, चालुक्यास पीरियड में क्या हुआ था, ये एक ऐसा टेन्योर था जहां पर गुप्ता जैसे सेंट्रलाइजेशन था, यानी कि यहां पर कोई भी कमिटीज नहीं थी, वार्ड्स नहीं था, लेकिन पल्लवास और चोलास में मिलता है। So the most important feature of Chola administration was absolute despotism of the monarch, यानी कि मोनार्क बिल्कुल ही अपने इच्छा के अनुसार ही फैसला करते थे। नहीं, देखा है अपन ने, हर जो राजा होते हैं उनका क्या होता है, एक मंत्री परिषद होता है, उसकी एडवाइस पर वो करते हैं। नेक्स्ट है Mandal Mudales at the provincial level, autonomous assembly in a district, autonomous village assemblies in the agrahars. Agrahar एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, ये मतलब होता है चोला के टाइम पर विलेज, गांव का मतलब होता है विलेज। यहां पर गांव लेवल पर क्या होती थी, ऑटोनोमस विलेज असेंबली, यानी विलेज को, असेंबली को खुद से फंक्शन करने का पावर दिया गया था। तो दिस वाज द बेसिक. अब देखो यहां पर क्या था, इन असेंबलीज को क्या कहा जाता था, उर या सभा या महासभा, ये नाम से कहा जाता था। नॉर्मली आप देखोगे जैसे क्या होता है, राज्यसभा होता है, तो राज्यसभा में क्या होता है, एल्डरली लोग रहते हैं। एल्डरली मतलब जिनको इलेक्शन नहीं लड़ना है, जो अपन को माना जाता है। आज की डेट में हालांकि ये रिप्रेजेंटेशन बहुत ज्यादा नहीं है, बट राज्यसभा में स्टेट्स के रिप्रेजेंटेशन रहते हैं, जो ज्यादा ऑनर्ड लोग हैं माना जाता है वो राज्यसभा में रहते हैं। ऐसा ही सभा जो थे, जो एल्डरली लोगों का मेंबर था, जो ज्यादा समाज में प्रसिद्ध थे, जिन्होंने कुछ उचित काम किया है, उनको सभा में रखा जाता था।
तो अब जैसे कि अपन ने हर बार देखा है, याद कीजिए एक एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट होता है, वैसे ही चोला पीरियड का एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मंडल, मंडलम यानी कि होता है प्रोविंस। याद कीजिए जो गुप्ता पीरियड में अपन ने क्या पढ़ा था, भुक्ति, और भुक्ति को हेड कौन करता था, भुक्तिपति, तो ये वही प्रोविंस है। नेक्स्ट आता है वलनाडु। नाडु का मतलब होता है, वलनाडु का मतलब होता है डिवीजन, कई डिस्ट्रिक्ट से बनकर जो एक पूरा डिवीजन बनता है। इसका कोई इक्विवेलेंट वर्ड अपन ने नॉर्थ इंडिया के लिए नहीं पढ़ा था। नाडु यानी कि होता है डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट का अपन ने पढ़ा था वैसु, वैस्व, अलग अलग नाम पढ़ा था। इसके अलावा विलेजेस का छोला पीरियड में है कुर्रम, जो कि अपन ने पढ़ा था गोपा नाम से या ग्राम नाम से, अलग अलग नाम से पढ़ा था। और आ, गोपा बेसिकली ऑफिशियल थे जो एग्जिस्ट करते थे गांव लेवल पर, और ग्रामपति भी उसके ऑफिशियल का नाम कहलाता था। तो ग्राम बिकेम कुर्रम इन चोला एडमिनिस्ट्रेशन। ये ध्यान रखिएगा, ये ऑर्डर पूछा गया है बहुत सारे एग्जाम्स में। तो सबसे छोटा यूनिट कौन सा है, कुर्राम, जो गांव के इक्विवेलेंट होता है, फिर नाडु जो डिस्ट्रिक्ट के ऊपर इक्विवेलेंट होता है, वलनाडु जो डिवीजन के, और मंडलम जो प्रोविंस के इक्विवेलेंट होता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, consider the following statements regarding the administration under Chola Empire. Administration under Chola Empire के बारे में पूछा जा रहा है। Ur and Sabha were village assemblies mentioned under Chola inscription. देखा अभी अपन ने, विलेज असेंबलीज होती हैं, सभा में क्या होते हैं, नॉर्मली एल्डरली लोग ज्यादा होते हैं, और उर में अदर एलिजिबल मेंबर्स जो होते हैं वो उर के मेंबर होते हैं। The village affairs were managed by executive committees which were open for all. अब देखो होता क्या था इन सब के अंदर, जैसे कि अपन ने वार्ड कमिटीज देखी थी और ज्यादा छोटा यूनिट कि एक वार्ड के सारे के सारे मेंबर्स काम कर सके, वैसे ही यहां पर एग्जीक्यूटिव कमिटीज बनती थी, यानी कि रोड मेंटेन के लिए एक जन को कमिटी दे दिया गया, नाली साफ सफाई के लिए एक कमिटी को दे दिया गया। तो ऐसी कमिटीज बनती थी Chola Empire में। यानी कि आप सोच सकते हो इतने समय पहले कितना एफिशिएंट सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन था। अब ये सिस्टम को यदि आप देखोगे, was it open for all? नहीं, इतना ज्यादा डेमोक्रेटिक सिस्टम नहीं था। यहां पर भी कुछ बेसिक रूल्स थे कि आपको वेदास की नॉलेज होनी चाहिए, आपको जमीन ओन करना चाहिए, आप इतने से महीना साल का इतना आ, कमाई होनी चाहिए, तभी जाके आप इस कमेटी के मेंबर बन सकते हो। तो ये विलेज कमेटी एग्जिस्ट करती थी जो काम करती थी, बट ये सर्टेन अपर कास्ट लोगों के लिए, अपर इकोनॉमिक स्टेटस वाले लोगों के लिए ही एलिजिबल थी। नेक्स्ट है the Dravid style of Brihadeshwara temple at Tanjore was build by Rajendra one. देखा है अपन ने, बृहदेश्वर टेम्पल राजेंद्र वन के पापा ने बिल्ड किया था। क्या नाम था उनका? राजा राजा वन। इसी वजह से इस मंदिर को क्या कहा जाता था? राजा राजेश्वर मंदिर भी। तो थर्ड स्टेटमेंट जो है गलत हो गया। तो कौन सा स्टेटमेंट सही है? सिर्फ और सिर्फ पहला स्टेटमेंट सही है।
So this is all we have seen. Now अब रिवेन्यू के लिए, अब देखिए ऑलरेडी वी हैव टॉक्ड, कभी भी कोई बड़ा राज्य होता है तो राज्य चलाने के लिए पैसा चाहिए होता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इसी वजह से यहां पर क्या होता था, the residential portion of village, जहां पर क्या लगता था, उर नाटम, यानी कि जहां पर लोग रहते हैं उसको कहा जाता था उर नाटम। ये इसलिए मेंशन्ड है क्योंकि जहां से एग्रीकल्चर होता है वो टैक्सेबल रहता है, लेकिन रेसिडेंशियल पोर्शन से नॉर्मल टैक्स नहीं लिया जाता, इसलिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं विलेज असेंबलीज। ऑलरेडी अपन ने बात कर ली कि यहां पर क्या है, विलेज असेंबलीज के बेसिस में और उसकी कमिटीज के बेसिस में क्या होता है, बहुत सारा मैनेजमेंट होता है, लोकल लेवल का मैनेजमेंट होता है, जिसकी वजह से Chola Empire में एक एडमिनिस्ट्रेटिव एफिशिएंसी आती है। नेक्स्ट यदि अपन सोसाइटी के बारे में बात करें तो सोसाइटी के बारे में जब भी अपन ने ब्राह्मणिज्म का राइज हुआ है तो क्या देखा है, जो भी रिजिड ऑर्थोडॉक्सिटी है वो बढ़ी है, तो वर्ण सिस्टम के जो चार थे वो ज्यादा रिजिड हो जाएंगे, ब्राह्मण क्षत्रिय की पोजीशन बढ़ जाएगी, शूद्र की पोजीशन और ज्यादा घट जाएगी, विमेन की पोजीशन घट जाएगी। नॉर्मली इन सारे पीरियड में सती की प्रैक्टिस होती थी, चाइल्ड मैरिज प्रिवेलेंट था, तो ये सारी प्रैक्टिसेस जो हैं ब्राह्मणिज्म के साथ वो देखी गई है। हर जब भी यहां पर ब्राह्मणिज्म राइज होगा, ऋग्वैदिक पीरियड को छोड़कर ये सारी प्रैक्टिसेस जो हैं एग्जिस्ट करेंगी। अब ध्यान रखिएगा, याद कीजिए जब अपन भक्ति मूवमेंट पढ़ रहे थे तो भक्ति मूवमेंट में अपन ने क्या पढ़ा था, सिक्स्थ सेंचुरी से टेंथ सेंचुरी एडी के बीच में क्या हुआ, तमिलनाडु या साउथ इंडिया के आसपास भक्ति मूवमेंट ओरिजिनेट हुआ। जो भक्ति मूवमेंट में दो टाइप के वर्शिप किया जाता था, या तो विष्णु को वर्शिप किया जाता था या तो शिवा को वर्शिप किया जाता था। वी हैड सीन विष्णु को वर्शिप करने वाले अलवर्स कहलाते थे और शिवा को वर्शिप करने वाले नयनार्स कहलाते थे। इन लोगों की क्या विशेषता थी कि ये लोकल लैंग्वेजेस में भक्ति को प्रमोट करते थे। इसी वजह से आप देखोगे, लोकल लैंग्वेज की वजह से आप देखोगे पूरे के पूरे साउथ इंडिया में इस पीरियड में क्या हुआ, तमिल, तेलुगु, इस तरीके की लैंग्वेज का डेवलपमेंट हुआ। और इसी पीरियड में आप देखोगे तमिल में बहुत सारे इंपॉर्टेंट लिटरेचर लिखे गए। जैसे याद कीजिए अपन ने तेवारम की बात की थी, जिसे तमिल वेद भी कहा जाता है। तो these are the basic thing जो अपन ने ऑलरेडी बात कर रखी है, तो मैं इसे फिर से इंक्लूड नहीं किया हूं। नाउ नेक्स्ट अपन बात करते हैं what is the typical style of temple architecture of South India developed by Cholas. Cholas के अंदर क्या डेवलप हुआ है अपन ने देखा है ड्रेविडिया स्टाइल। द्रविड़ स्टाइल क्या हुआ है, सबसे पहले अपन ने देखा है पल्लव जो है रॉक कट आर्किटेक्चर डेवलप करते हैं, उसी में जो लास्ट में स्ट्रक्चरल टेम्पल्स डेवलप होते हैं नरसिम्हा वर्मन टू के टेन्योर में वो जो है फाइनली लेटर ऑन कॉपी किए जाते हैं, एक बेसिक फ्रेमवर्क अडॉप्ट किए जाते हैं छोलास के टाइम पर, और इसे द्रविडियन स्टाइल ऑफ टेम्पल कहा जाता है। We had seen Dravidian style of temple की बड़ी बड़ी बाउंड्री वॉल होती है, बाउंड्री वॉल होती है और इसकी एंट्री के लिए क्या होता है, भव्य गेटवे होता है, गोपुरम जिसे कहते हैं। इसके अलावा जो मेन टेम्पल होता है उसमें क्या होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक पिरामिडल पोर्शन जैसा उठा रहता है जिसे कि कहते हैं विमान। इसके अलावा अपन ने देखा था कि इन टेम्पलों में क्या होता है, क्योंकि पानी की कमी थी इसीलिए यहाँ पर अंदर वाटर टैंक्स होते हैं जो इन मंदिरों के अंदर में पाए जाते हैं। तो ये सारा कुछ अपन ने टेम्पल आर्किटेक्चर में कवर कर रखा है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं the Chola age was most famous for, BPSC का क्वेश्चन है। तो ये ऑलरेडी देख लिया अपन ने, विलेज असेंबली सबसे यूनिक फीचर था जो कभी भी एग्जिस्ट नहीं करता है। वॉर तो देखो हर के साथ हुआ है, सिलोन के साथ ट्रेड भी बहुत सारे हुआ है, पल्लवास में अपन ने देखा है, अदर में भी देखा है। एडवांसमेंट ऑफ ट्राइबल कल्चर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। So this is the statement. Now next अपन बात करते हैं the famous bronze figure Nataraj belonging to the Chola period depicts which Hindu deity in the dancing form. अब एक और इंपॉर्टेंट जो है ब्रॉन्ज में एक फिगर एग्जिस्ट करता है जिसे कहा जाता है नटराज। ध्यान रखिएगा ये जो नटराज की इमेज है सबसे रिफाइंड फॉर्म में कौन से पीरियड में आती है, छोला के पीरियड में आती है। बट क्या छोला पीरियड में ही पहली बार नटराज बनाया गया? नहीं। तो ये देखिए पहले सिक्स्थ सेंचुरी में आप देखोगे अजंता इलोरा में, इलोरा में सॉरी अजंता नहीं, इलोरा एंड बदामी केव्स में नटराज जैसी पेंटिंग्स डिस्कवर की जा चुकी है। That is the basic idea. और जो सबसे बड़ी लार्जेस्ट नटराज स्टैचू है वो पाई गई है तमिलनाडु में ही, नेवाली में। याद कीजिए नेवाली में अपन ने क्या देखा था, सबसे बड़ी क्या है यहां पर, ज्योग्राफी में अपन ने पढ़ा था लिग्नाइट की माइंस है, सबसे बड़ी लिग्नाइट माइंस जो सबसे ज्यादा मैकेनाइज्ड है पूरे के पूरे लिग्नाइट इंडस्ट्री में, वो तमिलनाडु में नेवाली में। यहीं पर सबसे बड़ी नटराज की स्टैच्यू अभी तक पाई गई है। इसमें कौन से भगवान की वर्शिप की जाती है? नटराज एक फॉर्म के शिव हैं जो तांडव स्टाइल में वर्शिप, तांडव स्टाइल में डांस करते रहते हैं। तो देखते हैं अब this is the form of Nataraj. I am sure आप लोगों ने सबके देखा होगा। अब इसमें क्या होता है, हर एक एलिमेंट कुछ ना कुछ रिप्रेजेंट करता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यदि आप लेफ्ट हैंड देखोगे तो यहां पर है ये डिपिक्ट किया है फायर। फायर जब बात करते हैं तो इनका कहना है फायर मतलब क्या होता है कि कभी भी नवनिर्माण के लिए पुरानी चीजों का डिस्ट्रक्शन जरूरी है। तो ये आग क्या करती है, ये पुरानी चीजों को भस्म करने का काम करती है ताकि दुनिया में फिर से अच्छाई का जन्म हो। इसके अलावा यदि आप देखोगे इन द राइट हैंड यहां पर एक ड्रम दिखाई दे रहा है। तो ड्रम क्या दर्शाता है? जो पूरा का पूरा जब डांस हो रहा है, तांडव हो रहा है, डिस्ट्रक्शन हो रहा है, तो उस आवाज को ड्रम ये दर्शा रहा है। इसके अलावा यदि आप देखोगे, कैन यू सी दैट, ये जटाएं हैं, तो ये जटाएं जो हैं गंगा नदी के बहाव को दिखा रहा है। <clears throat> इसके अलावा ये जो है ये सारी लाइट्स हैं जो चारों तरफ फैली हुई है। यदि आप देखोगे तो यहां पर एक हाथ है जो इस प्रकार, इस मुद्रा को कहा जाता है अभय मुद्रा, यानी कि आपने देखा होगा देवी देवताओं या कभी भी बड़े आशीर्वाद देते हैं तो ऐसे करते हैं, इसको कहा जाता है अभय मुद्रा, यानी कि भगवान की जो काइंडनेस है कि हमेशा हमारा भला करते हैं, वो भी इस मुद्रा में दिखाया जा रहा है। इसके अलावा यहां पर आप देखोगे जो शिव जी हैं एक ड्वार्फ पर खड़े हैं। ये जो है ये ड्वार्फ रिप्रेजेंट करता है जो भी हमारी इग्नोरेंस है या एविल्स हैं वो सारे को दिखाता है, और हमें ये प्रेरित करता है कि हमें अपने सारे इग्नोरेंस के ऊपर खड़े होकर उसको ओवरकम करना चाहिए। तो हर एक एलिमेंट कुछ ना कुछ रिप्रेजेंट करता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बेसिक्स आपको पता होना चाहिए कि ये क्या है। शिव जी की मूर्ति है। यदि आप देखोगे तीन बेंट हैं, वन टू थ्री, इसको क्या बोलते हैं? आ, तीन बेंट को त्राइभंग पोस्चर बोला जाता है। ये इस पोस्चर में ये मूर्ति सिचुएटेड है। तो this are the basic stuff. कौन से एम्पायर में सबसे ज्यादा पाया गया है? सबसे ज्यादा रिफाइंड Chola Empire में पाया गया है। तो दैट इज ऑल। इसी के साथ हमारे जो भी इंपॉर्टेंट एरियाज थे एंशिएंट इंडिया के वो हम लोगों ने खत्म कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में अपन मेडिवल इंडिया के बारे में बात करेंगे। मेडिवल इंडिया के बारे में जब we will be talking about, तो most importantly will be talking about Delhi Sultanate और उसके पहले की क्या कंडीशन थी जब सल्तनेट स्टैब्लिश हुआ, and then will be talking about Mughal. इसके बाद वाला पोर्शन जो है वो अपन ने मॉडर्न इंडिया में यूरोपियंस के अराइवल से कर चुका है। तो that is all for this video. I hope you liked it. यदि आप किसी पर्टिकुलर चीज को चाहते हैं कवर आउट करना, एग्जाम में कोई आपको प्रॉब्लम आ रही है, लास्ट में रिविजन करने में बहुत बार कंसाइज चीजें मिलती नहीं है मार्केट में, तो यदि कुछ चाह रहे हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करिए, मुझसे पर्सनली आप हेल्प मांग सकते हैं या इसी में कमेंट कर सकते हैं। I would be glad to make videos या किसी भी तरीके में आपकी हेल्प करने। Thank you and have a great.